तो गाइस फाइनली delta india जो है वो लॉन्च हो चुका है और काफी सारे लोगों ने अकाउंट आपका ओपन कर दिया है, लेकिन अगर आपने अभी भी किया नहीं है तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि delta india क्या है, उसका कैसे हमें इस्तेमाल करना है और कैसे लीगली अभी आप india में बैठ के, आपको बाहर कहीं जाने की जरूरत नहीं है, india में बैठ के लीगली आप ट्रेड कर सकते हो क्रिप्टो करेंसीज में, जिसमें आप ट्रेड करोगे फ्यूचर एंड ऑप्शन में। तो ये कैसे, तो वीडियो को बिना स्किप करे एंड तक देखिए और अगर आपके दोस्त भी क्रिप्टो में ट्रेड करना चाहते हैं लीगली तो ये वीडियो उनको जरूर शेयर कीजिए। तो शुरुआत करते हैं वीडियो को। मैंने यहाँ पे ओपन किया हुआ है India dot delta dot exchange. अब delta exchage आपको पता ही होगा, delta exchage में हम ट्रेड करते थे, ओके। तो delta exchage का ही ये delta india जो प्लेटफॉर्म है ये लॉन्च हुआ है और ये सिर्फ indian लोगों के लिए है, सिर्फ india के लोग delta india में ट्रेड कर सकते हैं, delta india में अकाउंट ओपन कर सकते हैं। तो delta india में किस प्रकार से ट्रेडिंग होती है, क्या होती है, इसमें हमारा टैक्स क्या लगेगा, चार्जेस क्या रहेंगे, तो इन सारी चीजों के ऊपर आज हम यहाँ पे डिस्कशन करने वाले हैं। डिटेल में यहाँ पे जानेंगे किस प्रकार से ये लीगली है, कैसे सेफ है और कितने you know मतलब इजी तरीके से हम यहाँ पे ट्रेड कर सकते हैं। तो शुरुआत करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो मेड फॉर india, सो आपके सामने लिखा हुआ है, india का लोगो भी यहाँ पे है, फ्लैग का अपना, ओके। नीचे आप आओगे, सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे ये है, we are registered with FIU government of India. So FIU के साथ इनका रजिस्ट्रेशन हो चुका है, जिसमें अभी एफआईयू क्या है, ठीक है, तो आप सीधा क्या करो, गूगल पे जाओ, गूगल पे जाने के बाद एफआईयू india यहाँ पे सर्च करो, ये आप देख सकते हो financial intelligence unit FIU India के साथ ये रजिस्टर्ड है, इसलिए हम यहाँ पे सेफ है। अब नॉर्मली क्या होता है, क्रिप्टो में ट्रेड करते समय अगर हमने कैपिटल ऐड कर दिया तो हमारे you know mind में एक दिमाग में आता है कि यार ये कैपिटल हमें वापस मिलेगा, प्रॉफिट अगर हुआ तो हमें वापस मिलेगा, पैसे हमारा कहीं जाएगा तो नहीं। तो अभी आपके जो कैपिटल है आपका वो हंड्रेड परसेंट सेफ है, because FIU के साथ ये रजिस्टर्ड है, आपके पैसे कहीं जाएंगे नहीं, मेन चीज। उसके बाद अगर हम यहाँ पे नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पे पता चलेगा कि delta india में अकाउंट ओपन करने के बाद आप ट्रेड कब कब कर सकते हो, तो you can trade twenty four by seven and three sixty five days. तो जैसे अपना बैंक निफ्टी निफ्टी मार्केट जो है बंद होता है, ओके, उसको एक पर्टिकुलर टाइम होता है, वीकली ऑफ होता है, सैटरडे संडे बंद होता है। उसके बाद अगर हम क्रूड ऑयल की बात करें तो क्रूड ऑयल का भी सेम, लेकिन ये जो मार्केट है ये 24 by seven and 365 days चलता रहेगा, इसमें कोई भी कभी भी ये बंद होगा नहीं। यहाँ पे सिर्फ जब delta india का एक अपडेशन होता है, उस अपडेशन के टाइम पे पहले ही आपको पता चलता है कि समझो आज के दिन में दोपहर के 12 बजे से लेके 12:30 बजे तक मेंटेनेंस है, तो ये ऐप जो है वो बंद रहेगा, तो उस टाइम पे सिर्फ आप ट्रेड नहीं कर पाओगे। उसका इंटीमेशन आपको पहले ही मिलता है with the help of notification, application open करते ही आपको वहां पे वो दिखाई देगा, ओके। उसके अलावा यहाँ पे अगर आप देखोगे ऐड करते समय आपको कोई चार्ज लगता है क्या, ठीक है। तो ये यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ अब मेरा बैलेंस, ठीक है। हम यहाँ पे आते हैं फ्यूचर पे, और फ्यूचर पे आने के बाद सेम जैसे delta exchage में हमें दिखता था उसी प्रकार से यहाँ पे सेम दिखाई दे रहा है, कोई भी डिफरेंस नहीं है। ओके, हम यहाँ पे जाएंगे ना तो यहाँ पे indian रुपीस में मुझे मेरा कैपिटल नजर आ रहा है। तो मेरे पास अभी टेन थाउजेंड कैपिटल मेरा यहाँ पे एडेड है, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हो डॉलर्स में वन ट्वेंटी नाइन डॉलर्स मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। लेकिन ट्रेड करते समय आप indian रुपीज में ट्रेड नहीं करोगे, आपका जो भी प्रॉफिट रहेगा वो indian रुपीज में ही आपके यहाँ पे जमा होगा। इनफैक्ट आप जब ऐड करोगे तो आईएनआर में ऐड करोगे, विड्रॉल भी आपको आईएनआर में ही होगा। लेकिन यहाँ पे ट्रेड करते समय आपको डॉलर में ट्रेड करना है। बिटकॉइन में हम यहाँ पे ट्रेड करते हैं कॉन्ट्रैक्ट्स में, जैसे हम delta exchage में ट्रेड करते थे उसी प्रकार से हम यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट्स में ट्रेड करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे भी one contract is equal to zero point zero zero one BTC आपको नजर आ रहा है, सिमिलर सब कुछ है। अब यहाँ पे बाय डिफॉल्ट आपको हंड्रेड एक्स का मार्जिन दिया हुआ है, लेकिन यहाँ पे एक, एक दो हफ्ते में ये सेटिंग भी यहाँ पे आ जाएगी कि आप मार्जिन को जो है कम भी कर पाओगे, ठीक है। हंड्रेड का मार्जिन आपको यहाँ पे दिया हुआ है। उसके अलावा अगर हम यहाँ पे जाएंगे चार्ट वाले ऑप्शन में तो फिलहाल यहाँ पे बिटकॉइन एंड ईथर आपको दिखाई दे रहा है, लेकिन जो अल्ट कॉइन्स है, बाकी के जो स्मॉल कॉइन्स है वो भी आपको यहाँ पे दिखाई देंगे, वो भी आने वाले हैं एक दो हफ्ते में, तो वहां पे भी आप ट्रेड कर पाओगे। ओके, उसके अलावा अगर मैं यहाँ पे आता हूँ कैपिटल विड्रॉल में, विड्रॉल वाले सेक्शन में जाता हूँ। विड्रॉल वाले सेक्शन में जाने के बाद आपको पैसे ऐड करने के लिए भी 85 के रेट से ही पैसे ऐड करने हैं और विड्रॉ करते समय भी 85 के रेट से ही पैसे विड्रॉ करने हैं। तो अभी यहाँ पे हम देखेंगे मेरे यहाँ पे अकाउंट में बैलेंस कितना है, दस हजार नौ सौ पैंसठ। तो मैं यहाँ पे एग्जाम्पल दस हजार रुपए विड्रॉ करना चाहता हूँ, तो दस हजार रुपए के ऊपर मेरे को फिफ्टी रुपीज का चार्ज लग रहा है। उसके अलावा मेरे को यहाँ पे कोई भी फीस पे करने की जरूरत नहीं है। नौ हजार नौ सौ पचास रुपए जो है मेरे वॉलेट में आ जाएंगे, मेरे अकाउंट में आ जाएंगे, जो भी मैंने अकाउंट ऐड किया। तो मैंने यहाँ भी अकाउंट यहाँ पे ऐड किया नहीं है। अगर आप चाहते हो कि विड्रॉल के ऊपर और कैपिटल ऐड करने के ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो बनाना है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताओ। और अगर आपने अकाउंट ओपन नहीं किया तो सबसे पहली बात, नीचे वीडियो में लिंक दिया हुआ है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहां पे जाओ, फटाफट से अकाउंट ओपन करो, क्योंकि उस लिंक से अगर आप अकाउंट ओपन करते हो तो दो बेनिफिट्स आपको मिलते हैं। पहला बेनिफिट है कि आपको लाइफ टाइम के लिए टेन परसेंट डिस्काउंट रहेगा, आपका जो भी TRADING FEES है उसके ऊपर टेन परसेंट आपको डिस्काउंट मिलेगा। अपार्ट फ्रॉम that आपको हमारे लर्निंग ग्रुप में भी एंट्री मिलेगी। सो अकाउंट ओपन करने के बाद आपको टीम iNFO कट्टा पे मैसेज करना है, उसका लिंक भी आपको मिलेगा। तो यहाँ पे देखो चैट बॉक्स में सुपर लिंक है, उस लिंक को आप ओपन करोगे तो आपके सामने ये वाला पेज ओपन होगा। उसके बाद ये देखो delta india का लिंक यहाँ पे अवेलेबल है, इसमें आपको अकाउंट ओपन करना है, यही पेज ओपन होता है, ठीक है। मैंने क्लिक कर दिया तो, और उसके बाद टीम iNFO कट्टा यहाँ पे आपको मैसेज करना है अकाउंट ओपन होने के बाद। यहाँ पे आप मैसेज करोगे तो आपको लर्निंग और अर्निंग वाले ग्रुप में ऐड किया जाएगा। इसमें मैसेज करने से पहले आपको नॉमिनल कैपिटल, मतलब कैपिटल कितना लगेगा, अगर आपका ये क्वेश्चन है तो आप एक हजार, दो हजार, तीन हजार कितने भी कैपिटल से यहाँ पे शुरुआत कर सकते हो।
रीजन क्या है, आपको हंड्रेड एक्स का मार्जिन मिलता है। तो अगर आपके पास एक हजार रुपए भी है तो भी आप एक लाख जितना ट्रेड कर सकते हो, मतलब एक लाख कैपिटल है, इसके हिसाब से आप यहाँ पे बाइंग एंड सेलिंग कर सकते हो। अच्छा, उसके अलावा यहाँ पे बात करते हैं फीस हमें कितनी लगती है। तो यहाँ पे फीस वाले सेक्शन पे आओगे तो आपको पता चलेगा कि zero point zero two percent and zero point zero five percent आपको फीस लगती है। सो delta india में आपको zero point zero two percent and zero point zero five percent. अब ये फीस क्या है, अगर आप लिमिट ऑर्डर लगाते हो, एग्जांपल मुझे यहाँ पे अभी कोई भी ट्रेड पर्टिकुलर बाय करना है, ठीक है, और अगर मैंने यहाँ पे लिमिट ऑर्डर सेट कर दी, ये लिमिट है और ये यहाँ पे मैंने ये वाला प्राइस लगा दिया और ये, ये देखो यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये वाला प्राइस यहाँ पे आ गया sixty nine thousand one thirty six. मुझे यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट डालने हैं तो यहाँ पे मैंने समझो दस कॉन्ट्रैक्ट डाल दिए और मैंने बाय के ऊपर बटन दबा दिया, तो ये मेरी लिमिट ऑर्डर हो गई। अगर आपने मार्केट ऑर्डर पे क्लिक करके बाय करा तो आपका जो फीस लगने वाला है वो zero point zero five percent के हिसाब से लगने वाला है। अब ये जो फीस है वो कैसे लगता है, तो एग्जांपल आपने मार्जिन यूज किया हुआ है, राइट, आपने मार्जिन यूज किया हुआ है, तो मार्जिन यूज करने के बाद आपका टोटल क्वांटिटी कितना बाय हो रहा है उसके ऊपर आपका zero point zero two percent लगेगा। यानी एग्जाम्पल आपने हंड्रेड डॉलर्स का मार्जिन यूज किया है विथ हंड्रेड एक्स मार्जिन, मतलब हंड्रेड डॉलर आपने यहाँ पे यूज किया, चलो लेट्स से पचास डॉलर, फिफ्टी डॉलर्स आपने यूज किए, बट मार्जिन यूज किया आपने फिफ्टी डॉलर्स के ऊपर हंड्रेड एक्स का, ठीक है, यानी पांच हजार डॉलर आपने एग्जैक्टली बाय किया हुआ है, क्योंकि आपके पास है तो पचास डॉलर बट आपने बाय किया हुआ है पांच हजार डॉलर जितना, तो पांच हजार dollar into zero point zero two percent, five thousand into zero point zero two percent का आपको लगेगा यहाँ पे, यानी एक डॉलर आपको चार्ज लगेगा। तो इसी हिसाब से आप जो है कैलकुलेशन कर सकते हो और ये आपको क्लियरली दिखाई देता है कहाँ पे, ऑर्डर हिस्ट्री में। ऑर्डर हिस्ट्री में आप जाओगे तो वहां पे आपको क्लियरली दिखाई देता है कि आपका फीस कितना लगा हुआ है, आपका टोटल कितना बाइंग हुआ है, वॉल्यूम कितना हुआ है। तो बाइंग के ऊपर zero point zero two percent and sell के ऊपर भी आपको zero point zero two percent यहाँ पे चार्ज लगेगा। अब अगर यहाँ पे आप मार्केट ऑर्डर लगाते हो तो यही zero point zero five percent रहेगा। इसलिए मैं लाइव में हमेशा बोलता हूं कि यार लिमिट ऑर्डर के ऊपर क्लिक करो, बेस्ट ऑफर के ऊपर क्लिक करो जो यहाँ पे अभी चल रहा है, और आपके जो भी कॉन्ट्रैक्ट्स है उसके ऊपर क्लिक करो जितने भी आप लेना चाहते हो, और बाय बटन दबा दो, सीधा बाय बटन दबा दो, आपका जो है यहाँ पे बाय हो जाएगा। अब इसके अलावा यहाँ पे आप सेलिंग भी कर सकते हो। आप अगर आप सेल साइड में जाना चाहते हो, शॉर्ट करना चाहते हो तो आप सेल भी कर सकते हो। प्लस अगर आप यहाँ पे ऑप्शन में आओगे तो ऑप्शन भी यहाँ पे अवेलेबल है। अब ऑप्शन में डेली की एक्सपायरी होती है, जैसे हम बैंक निफ्टी में वीकली एक्सपायरी में ट्रेड करते हैं तो यहाँ पे डेली एक्सपायरी है, डेली जीरो जीरो है। लेकिन मेरा ऑलवेज सजेशन यही होगा कि ऑप्शन के चक्कर में मत पड़ो, ठीक है। आपको मार्जिन के साथ अगर फ्यूचर में ट्रेड करने को मिल रहा है, अच्छा प्रॉफिट अगर वहां पे हो रहा है तो ऑप्शन में क्यों जाना है। फिर भी आपके इंफॉर्मेशन के लिए ये देखो, आज का एक तारीख है, एक अप्रैल, तो आज का एक्सपायरी है, कल का एक्सपायरी है, परसों का एक्सपायरी है।
ठीक है। फिर यहाँ पे देखो वीकली एक्सपायरी भी है, ठीक है, 5 तारीख, 12 तारीख, 19 तारीख। उसके बाद यहाँ पे हम देखेंगे तो मंथली एक्सपायरी भी है, 26 अप्रैल एंड 31 मई। तो यहाँ पे आपको डेली, वीकली और मंथली जो एक्सपायरी चाहिए वो आप यहाँ पे ले सकते हो एंड बाय एंड होल्ड कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जब आप यहाँ पे इसमें भी ट्रेड करते समय आपको हंड्रेड एक्स का मार्जिन मिलेगा, ठीक है। जब आप ट्रेड करोगे इन ऑप्शन, ऑप्शन में जो फीस है यहाँ पे 0.03% है, मेकर भी और टेकर भी, ठीक है। वहां पे क्या था 0.02% लिमिट ऑर्डर को और मार्केट ऑर्डर को 0.05% था, लेकिन यहाँ पे लिमिट ऑर्डर हो या मार्केट ऑर्डर हो आपको 0.03% का ही फीस यहाँ पे पे करना है। Okay, so come again to यहाँ पे, ओके, तो ये देखो यहाँ पे मैंने चार्ट लगाया हुआ है। इस चार्ट को लगाने के बाद अगर आपको यहाँ पे कोई इंडिकेटर अप्लाई करना है तो भी आप यहाँ से कर सकते हो, ठीक है। मैं इसको यहाँ पे रिमूव कर देता हूँ और आप इसको जूम कर सकते हो। तो राइट हैंड साइड में आपको क्या दिखाई देगा, ठीक है, राइट हैंड साइड में आपका ऑर्डर का दिखाई देगा और यहाँ पे आपको आपका चार्ट दिखाई देगा। इंडिकेटर अप्लाई करना है तो यहाँ से आप कर सकते हो, जैसे कि मूविंग एवरेज मैंने यहाँ पे लगा दिया, यस, ये देखो ये मेरा यहाँ पे मूविंग एवरेज जो है अप्लाई होगा, 9 का ईएमए मैंने यहाँ पे अप्लाई किया हुआ है। ओके, सो यहाँ पे with the help of 9 EMA मैं ट्रेड कर सकता हूँ। अगर आपको इसके ऊपर डिटेल वीडियोस चाहिए तो प्लीज मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ कि किस प्रकार से बाय करना है, सेल करना है, उसके ऊपर वीडियो लाओ, कैसे कैपिटल ऐड करना है, कैसे कैपिटल विड्रॉ करना है। इनफैक्ट अगर आप चाहते हो कि अकाउंट कैसे ओपन करना है उसके ऊपर अगर आपको वीडियो चाहिए तो वो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, उसके ऊपर मैं वीडियो जल्दी लेके आऊंगा। बाकी आज के लिए इतना ही। आप वेट क्या कर रहे हो, फटाफट जाओ, लिंक दिया हुआ है, अकाउंट ओपन कर लो। जितना आप लेट करोगे उतना आप लेट रहोगे, ठीक है। आपको बाद में पछतावा होगा कि यार delta india आया था, india में क्रिप्टो लीगल हुआ था, इतनी बड़ी रैली मैंने मिस कर दी, क्योंकि इस महीने में जो रैली होने वाली है वो आपको लाइव में पता चलेगी। चलो गाइस, तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अपने आपके कट्टे पे, तब तक जय हिंद।